हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी या जो अर्निंग हो रही है उसका टेन परसेंट गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम eleventh class physics chapter number six work and work energy and power का टॉपिक पढ़ेंगे, work. इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से, बहुत ही ईजी वे में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ और NCERT की बुक में जो गिवन है उसको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, क्योंकि जब बच्चे बहुत से बार कुछ पढ़ते हैं NCERT की बुक में से और उसमें से अगर कुछ नहीं समझ में आता है तो यूट्यूब पर सर्च करते हैं, फिर भी उन्हें यूट्यूब पर नहीं मिलता, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स क्या करते हैं कि NCERT की बुक का एक्सप्लेन करने की बजाय बहुत सारी दूसरी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं। इसलिए मैं ये कोशिश करता हूँ कि बच्चों को वो भी समझ में आए जो NCERT की बुक में लिखा है। तो ठीक है, तो अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, पसंद ना आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई सजेशन हो तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक? आज का हमारा टॉपिक है work. तो देखो, हमने इससे पहले पढ़ा था कि जो work है वो किससे रिलेटेड है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट। जो work है वो किससे रिलेटेड है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट। यहाँ पर ये सपोज करो ये क्या है, हमारा एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है। क्या है हमारे पास, एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है। उस हॉरिजॉन्टल सरफेस पर एक क्या रखा है, कोई ऑब्जेक्ट रखा है। हमारे पास क्या है, एक हॉरिजॉन्टल सरफेस। उस हॉरिजॉन्टल सरफेस पर हमने क्या रख दिया, एक ऑब्जेक्ट रखा। उस ऑब्जेक्ट पर हमने क्या अप्लाई किया, फोर्स। उस ऑब्जेक्ट पर हमने क्या अप्लाई किया, फोर्स अप्लाई किया। इस डायरेक्शन में हमने उस पर फोर्स अप्लाई किया। जब हमने उस पर इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई किया तो उसका क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट हुआ, और डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में हुआ। ठीक है, जब हमने इस ऑब्जेक्ट पर क्या किया, फोर्स अप्लाई किया इस डायरेक्शन में, तो उसका डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में हुआ और जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर आ गया, वो ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ पर आ गया। हमने कंसीडर कर लिया कि ये जो ऑब्जेक्ट है इस ऑब्जेक्ट का मास कितना है, m। जो ऑब्जेक्ट है हमारा उस ऑब्जेक्ट का मास कितना है, m, और उसका जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, d। Object का पर हमने फोर्स F apply किया, उस ऑब्जेक्ट का मास m था तो उसमें डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, d displacement हुआ। अब इस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हुआ और फोर्स इस डायरेक्शन में, तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, थीटा। इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, थीटा। तो अगर मुझे इस फोर्स का कंपोनेंट लेना है किस डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में, मुझे क्या लेना है, फोर्स का component in the direction of displacement. तो हमें पता है कि जो थीटा एंगल बनता है उस वाले साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, जो थीटा एंगल जिस साइड बनता है उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है। ये चैप्टर नंबर फोर में हमने पढ़ा है कि उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, उस साइड आता है हमारा कॉस थीटा वाला कंपोनेंट। उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है? Cos theta. तो फोर्स हमने इस डायरेक्शन में लगाया तो फोर्स का डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में क्या कंपोनेंट आएगा? एफ कॉस थीटा, और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? डी। तो अगर यहाँ पर मुझे Work की बात करनी है कि फोर्स ने कितना Work किया, मुझे क्या बात करनी है कि फोर्स ने कितना Work किया, तो फोर्स कितना Work करेगा? Work इज इक्वल टू रहेगा F cos theta into D. Work is equal to क्या रहेगा? F cos theta into D. तो यही हमारा क्या है? Work. अब यहाँ से अगर मैं क्या बोलूँ, इस इक्वेशन को वर्ड्स में अगर हम बोले तो वहीं से हमें क्या मिलेगी? Work की डेफिनेशन। तो Work की डेफिनेशन क्या होगी? Work is defined, work is defined as the product, इन दो चीज़ों का प्रोडक्ट है। किन दो चीज़ों का प्रोडक्ट है? Component of force in the direction of displacement. ये जो एफ कॉस थीटा है, जो एफ कॉस थीटा है वो क्या है? फोर्स का कंपोनेंट है। किस डायरेक्शन में? डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में। एफ कॉस थीटा क्या है? फोर्स का कंपोनेंट, किस डायरेक्शन में? डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में। और ये जो डी है, डी क्या है? Magnitude of displacement. Displacement तो क्या था? वेक्टर डी, तो डी क्या हो जाएगा? Magnitude of displacement. तो हमने दो चीज़ों का प्रोडक्ट किया, किन दो चीज़ों का? Component of force in the direction of displacement and the magnitude of displacement. इन दोनों के प्रोडक्ट को ही हमने क्या कहा? Work. तो यहाँ से हमारी डेफिनेशन क्या बोल बन रही है? Work is defined, work is defined as the product, work is defined as the product of force, as the product of component of force in the direction of displacement, component of force in the direction of displacement and the magnitude of displacement. तो जो Work है वो Work क्या है? फोर्स का डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में कंपोनेंट और डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट। ये दो चीज़ों का, ये क्या है? दो चीज़ों का प्रोडक्ट है। किन दो चीज़ों का? फोर्स का डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में कंपोनेंट और डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड का। इसी को हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं एफ डी कॉस थीटा। मैंने डी को पहले लिख दिया और कॉस थीटा को बाद में लिख दिया, ऐसा लिख सकते हैं हम। अब इसी को हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं एफ डॉट डी। तो Work इज इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास? Vector F dot vector D. तो यहाँ से हमने क्या कहा कि अगर हमें ये बताना है कि जो Work है तो Work किसके इक्वल रहेगा? Work इक्वल रहेगा F dot vector F dot vector D के इक्वल रहेगा, या यूँ कहे कि फोर्स का कंपोनेंट किस डायरेक्शन में? डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में, और डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट जो है वही क्या है? हमारा Work है।
अब देखो, अगर यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू अगर क्या है ज़ीरो, डिस्प्लेसमेंट की इस इक्वेशन में मैं अगर डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दूं तो यहाँ पर अगर डी की स्पेस पे ज़ीरो पुट करेंगे तो ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, Work कितना आ जाएगा ज़ीरो। इसका मतलब ये जो हमारी वॉल है, ठीक है, ये जो हमारी वॉल है, इस वॉल पर मैं कितना भी फोर्स अप्लाई करूँ, इस वॉल पर मैं कितना भी फोर्स अप्लाई करूँ, फोर्स चाहे जितना हो, लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट की क्या है ज़ीरो, इस वॉल पर मैंने बहुत फोर्स अप्लाई किया, मैंने क्या किया, इस वॉल पर बहुत फोर्स अप्लाई किया, लेकिन इस वॉल का डिस्प्लेसमेंट हुआ क्या, नहीं हुआ। चाहे फोर्स कितना भी लार्ज हो, लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट क्या है ज़ीरो है तो Work भी कितना होगा, ज़ीरो होगा। यहाँ पर चाहे हमारी मसल्स कितनी भी कॉन्ट्रैक्ट और क्या हो रही है, हमारी मसल्स जो है वो चाहे कितनी भी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है या रिलैक्स हो रही है, चाहे हमारी एनर्जी कितनी भी यूज़ हो रही है, चाहे हम कितने भी टायर्ड हो जाए, लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ तो हम ये नहीं कहेंगे कि हम क्या कहेंगे कि जो Work है वो ज़ीरो है। यही हमारी physics के लैंग्वेज में Work की डेफिनेशन है, जो हमारी डेली लाइफ की जो लैंग्वेज में जो हम Work की डेफिनेशन देते हैं उससे बहुत अलग है। तो हमने physics को बोला कि यार देख यार, मैं इस वॉल को मैं पुश कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने बहुत मेरी मसल्स मेरी रिलैक्स हो रही है, मेरी मसल कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, तो इसको बोल दे यार Work. लेकिन physics ने बोला नहीं। फिर हमने कहा कि यार देख मेरी एनर्जी भी बहुत यूज़ हो रही है, Work बोल दे। physics ने बोला नहीं। फिर हमने कहा अरे यार मैं थक भी बहुत गया हूँ, अब तो Work बोल दे। लेकिन physics ने बोला नहीं, जब तक डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा Work भी नहीं होगा। तो इफ डिस्प्लेसमेंट इज ज़ीरो, ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये अगर क्या है ज़ीरो है तो Work भी क्या होगा, ज़ीरो होगा, फिर चाहे वहाँ पर कितना भी फोर्स क्यों ना हो, ठीक है। इसी टाइप से अगर फोर्स, अब हम देख लेते हैं कि डिस्प्लेसमेंट कब कब ज़ीरो होगा। तो उसमें फर्स्ट हम कंडीशन लेते हैं कि अगर हमारा डिस्प्लेसमेंट क्या है ज़ीरो है, जैसे इसके पहले हमने एग्जाम्पल में देखा कि इस वॉल को मैं कितना भी पुश करूं, अगर डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है तो Work भी कितना होगा ज़ीरो, क्योंकि इस डी की स्पेस पे मैं अगर ज़ीरो पुट करूंगा तो ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी ज़ीरो, तो डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आ गई ज़ीरो। तो अगर कोई वेट लिफ्टर है, उसने 150 केजी का एक क्या किया, डंबल लिया और अपने हाथ पर अपने कंधे पर रख लिया। क्या है, एक वेट लिफ्टर है, उसने 150 केजी का वेट एक मास एक ऑब्जेक्ट अपने हाथों पर रख लिया है, अपने कंधे पर रखा और वो 30 सेकंड तक खड़ा है। लेकिन यहाँ वो 30 सेकंड तक उसको लेकर खड़ा है, वो 30 सेकंड तक उस 150 केजी के वेट को अगर लेकर खड़ा है तो भी उसका जो Work डन है वो कितना हुआ ज़ीरो, क्योंकि वो लेकर खड़ा है, यहाँ पर उसका कोई डिस्प्लेसमेंट हुआ क्या, नहीं हुआ। तो अगर डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है तो Work डन भी कितना रहेगा zero. If D is zero then W will also zero. कि अगर डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है तो Work डन भी क्या रहेगा ज़ीरो। अब दूसरा पॉइंट हम देख लेते हैं, दूसरी बात क्या कह रहा है कि if force is zero, if force is zero, कि अगर फोर्स ज़ीरो है कि कोई ऑब्जेक्ट है वो हॉरिजॉन्टल टेबल पर क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है, और वहाँ पर अगर वो जो हॉरिजॉन्टल टेबल है वो बहुत ही स्मूथ है, वहाँ पर फ्रिक्शन फोर्स ज़ीरो है और वहाँ पर कोई नेट एक्सटर्नल फोर्स भी नहीं है। क्या है, हमने हमने क्या कहा कि कोई हॉरिजॉन्टल टेबल है उस पर कोई ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है। अब वो बहुत स्मूथ सरफेस है तो वहाँ पर हमने ये कंसिडर कर लिया कि जो फ्रिक्शनल फोर्स है, फ्रिक्शनल फोर्स भी कितना है, ज़ीरो, और वहाँ पर कोई नेट एक्सटर्नल फोर्स भी नहीं है। तो चाहे वो ऑब्जेक्ट कितना भी डिस्प्लेसमेंट करे, मोशन कर रहा है मतलब उसका क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट, तो चाहे कितना भी डिस्प्लेसमेंट कर ले लेकिन अगर फोर्स ज़ीरो है तो इस इक्वेशन में मैं अगर एफ की वैल्यू कितनी पुट कर दूँ, ज़ीरो। इस इक्वेशन में अगर एफ की स्पेस पे मैं क्या पुट कर दूँ, ज़ीरो, तो एफ की स्पेस पर अगर ज़ीरो पुट करेंगे तो ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो का किसी में भी मल्टीप्लाई करो क्या आता है, ज़ीरो। तो if force is zero then work done will also zero. तो अगर डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है तो भी Work डन ज़ीरो होगा, अगर फोर्स ज़ीरो है तब भी Work डन क्या होगा, ज़ीरो। अब थर्ड कंडीशन, अब थर्ड कंडीशन क्या कहती है हमारी कि हमने देखा कि जो Work डन है वो किसके इक्वल है, F D cos theta, where theta is angle between force and displacement. ये जो थीटा है, ये थीटा क्या है, angle between force and displacement. तो जो Work है वो इस एंगल पर भी डिपेंड करेगा कि ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है इस ऑब्जेक्ट पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स कहाँ लग रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में और डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में हो रहा है। ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में और डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में हो रहा है। तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री। इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री। तो अगर मैं यहाँ पर कॉस थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी पुट करूँ, 90, तो थीटा की वैल्यू 90 पुट कर देते तो एफ डी कॉस 90। अब हमें पता है कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है, जल्दी से बताओ कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो। कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो। तो यहाँ से फिर से यहाँ पर कॉस 90 के स्पेस पर हम क्या पुट करेंगे, ज़ीरो, तो एफ डी ज़ीरो। अब ज़ीरो का किसी में भी मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर से क्या आ जाएगा, ज़ीरो। तो अगर इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स ने कितना Work किया, ज़ीरो Work किया। ग्रेविटेशनल फोर्स ने कितना Work किया, ज़ीरो Work किया। क्यों ज़ीरो Work किया, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में और डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में हो रहा है। दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री। 90 डिग्री या यूँ कहे अगर रेडियन में बोलना है तो रेडियन में कितना बोलेंगे हम, पाई by टू। तो 90 डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री का अगर एंगल है तो क्या कहेंगे हम, थीटा की स्पेस पर 90 रख देंगे। अब हमें पता है कॉस 90 की वैल्यू होती है 0, तो 0 पूरे इक्वेशन को क्या कर देगा, 0। तो Work डन कितना होगा, 0। मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स ने कितना Work डन किया, 0 Work डन किया। तो इसका मतलब जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल कितना होगा, थीटा की वैल्यू अगर कितनी होगी, 90 डिग्री होगी, तब भी Work डन कितना होगा, 0 होगा। अब इसका एक और एग्जाम्पल लेते हैं कि ये हमारी क्या है, अर्थ है, और उस अर्थ के अराउंड जो हमारा मून है वो क्या कर रहा है, अगर परफेक्ट सर्कुलर पाथ पर मोशन करे, ये हमारे हमने कंसिडर कर ली क्या है, ये हमारी अर्थ है और उस अर्थ के अराउंड अगर मून क्या कर रहा है, परफेक्ट सर्कुलर पाथ पर अगर मोशन करता है, हो सकता है रियलिटी में उसका जो पाथ है वो परफेक्ट सर्कुलर ना हो, लेकिन अगर हम कंसिडर करें कि मून क्या कर रहा है, परफेक्ट सर्कुलर पाथ पर मोशन कर रहा है, तो सपोज करो इस डायरेक्शन में अगर मोशन कर रहा है, इस डायरेक्शन में अगर मोशन कर रहा है और इस पॉइंट पर उसका डिस्प्लेसमेंट, उसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में रहेगी। इस पॉइंट पर अगर मुझे वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है तो इस पॉइंट पर जो लीनियर वेलोसिटी है उसको कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे। तो टेंजेंट क्या बताएगा कि इस पॉइंट पर वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, अगर इस पॉइंट पर वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है, इसका मतलब इस पॉइंट पर जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन भी यही है। इस पॉइंट पर जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट की जो डायरेक्शन है वो भी क्या है, यही है। तो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इस डायरेक्शन में और मून पर अर्थ एक फोर्स लगाती है। ये हमारा क्या है, ये हमारा मून है। इस मून पर ये जो हमारी अर्थ है, हमारी जो अर्थ है वो क्या कर रही है, एक फोर्स लगाती है। कौन सा फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स। और ग्रेविटेशनल फोर्स की डायरेक्शन कहाँ रहेगी, टुवर्ड्स द अर्थ, अर्थ की तरफ। तो इन दोनों में फिर से एंगल कितना बना, इन दोनों में फिर से एंगल बना 90 डिग्री। अगर यहाँ पर एंगल 90 डिग्री है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब फिर से यह हो गया कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसने मून पर Work कितना किया, Work डन है 0, क्योंकि एंगल कितना है 90 डिग्री या यूँ कहे पाई by टू रेडियन है। तो अगर एंगल पाई by टू है, 90 डिग्री है, तो Work डन हमेशा कितना होगा, 0 डिग्री होगा। तो ठीक है, तो हमने क्या कहा, हमने पढ़ा Work डन। Work डन में हमने तीन चीज़ें पढ़ी। सबसे पहले तो हमने ये पढ़ा कि Work डन है क्या, तो work done is the product of component of force in the direction of displacement and the magnitude of displacement. वहीं से हमारे पास क्या इक्वेशन आ गई, F work done is equal to F dot D. फिर हमने कहा कि Work, कब Work डन जीरो रहेगा, उसके लिए हमने तीन कंडीशन दी। If the displacement is zero, work done will also zero. If the force is zero, work done will also zero. And if the angle between force and displacement is 90 degree और pi by two radian, then work done will also zero. फिर उसके बाद हम इसके अगर यूनिट्स की बात कर लेते हैं तो जो हमारा Work डन है, Work डन की डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? तो जो फोर्स है, फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? M L T minus two. जो फोर्स है उसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? M L T minus two. और डिस्प्लेसमेंट का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? एल। तो ये भी एल और एल, तो एल स्क्वायर हो जाएगा, तो M L two T minus two. तो जो Work डन है, Work डन का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? M L two T minus two. जो Work डन है उसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा? M L two T minus two. And SI unit of work done is joule. जो Work डन है उसकी एसआई यूनिट क्या है? जूल है। वो किसके एक ब्रिटिश फिजिसिस्ट थे, उनका नाम था जेम्स प्रो-, प्रीकॉट और जूल। हाँ, जेम्स जूल नाम के एक साइंटिस्ट थे। जे-, जेम्स जूल नाम के साइंटिस्ट के ऊपर ही Work डन के एसआई यूनिट क्या है? जूल है। जो फिजिसिस्ट थे, क्या नाम था उनका? ब्रिटिश फिजिसिस्ट जेम्स जूल, उनके नाम पर ही जो Work डन है उसकी एसआई यूनिट क्या है? जूल। तो ये जो हम नॉर्मल तो एसआई यूनिट जूल है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे एसआई यूनिट हैं। एक एसआई यूनिट है अर्ग, फिर उसके बाद एक एसआई यूनिट है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, फिर है एक कैलोरी, और एक और एसआई यूनिट है हमारी किलो वाट आवर। ठीक है, ये चार, चार यूनिट्स भी वैसे तो एसआई यूनिट क्या है? जूल, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे दूसरे यूनिट्स है, erg, electron volt, calorie and kilo watt hour. तो जो अर्ग है, अर्ग इज इक्वल टू होता है ten to the power minus seven joule. One erg किसके इक्वल होता है? Ten to the power minus seven joule. जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है one point six into ten to the power minus nineteen joule. ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है किसके कितने के इक्वल होता है? One point six into ten to the power minus nineteen joule. फिर उसके बाद जो कैलोरी है, कैलोरी इज इक्वल टू होता है four point one eight six joule. जो कैलोरी है वो कितना होता है? Four point one eight six joule. और उसके बाद जो हमारा लास्ट है kilo watt hour, kilo watt hour is equal to होता है one three point six into ten to the power six joule. जो किलो वाट आवर है वो कितने जूल के इक्वल होता है? Three point six into ten to the power six joule. तो नीचे का दिख रहा है ना सभी को? हाँ ठीक है, दिख रहा है। तो हमने क्या कहा कि जो Work डन है, Work डन के एसआई यूनिट के, Work डन का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या है? M L two T minus two. उसके एसआई यूनिट क्या है? जूल। और उसके अलावा भी कुछ यूनिट्स है, एक यूनिट क्या है अर्ग, एक है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तीसरी है कैलोरी और चौथी क्या है किलो वाट आवर। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।